डियर स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन में आपको यह दिया हुआ है कि एक शेफाली नाम की स्टूडेंट है और स्कूल में जब क्लास टेस्ट होता है तो उसको MATHEMATICS में कुछ मार्क्स मिलते हैं और उसे इंग्लिश में भी कुछ मार्क्स मिलते हैं। उन दोनों मार्क्स का, MATHEMATICS के मार्क्स और इंग्लिश के मार्क्स, उन दोनों का सम जो है वो 30 होता है, ये आपको दिया हुआ है। फिर उसके बाद इन्होंने एक सिचुएशन क्रिएट की है। इन्होंने ये बोला है कि अगर उसके दो नंबर MATHEMATICS में ज्यादा आ जाते, दो मार्क्स MATHEMATICS में ज्यादा आ जाते और तीन मार्क्स उसके इंग्लिश में कम आ जाते, तो इस नई सिचुएशन में जो उसके MATHEMATICS के मार्क्स आए, नए मार्क्स हैं और इंग्लिश के जो नए मार्क्स हैं, उनका जो मल्टीप्लिकेशन है वो होता 210। ठीक है, तो ये बातें हमें बताई गई है। और हमसे क्या पूछा गया है? हमसे ये पूछा गया है कि उस शेफाली के ओरिजिनल जो मार्क्स हैं MATHEMATICS में और इंग्लिश में कितने थे, हमें ये फाइंड करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं एज्यूम कर लूंगा कि जो शेफाली के मार्क्स थे MATHEMATICS में वो थे x। इसको मैं लिख लेता हूं, लेट। तो मैंने एज्यूम कर लिया है कि MATHEMATICS में शेफाली के नंबर थे x। अब हमें यह पता है कि उसके MATHEMATICS के मार्क्स और इंग्लिश के मार्क्स, इनका सम कितना है, 30। तो इंग्लिश के नंबर और MATHEMATICS के नंबर दोनों को ऐड कर दिया जाए तो 30 आएगा, ये हमें दिया हुआ है। तो इस तरह से हम इंग्लिश के नंबर भी निकाल सकते हैं। एक्स की टर्म में हम लिखेंगे तो शेफाली के नंबर इंग्लिश में कितने मार्क्स हुए, 30 माइनस एक्स। तो ये तो हुई ओरिजिनल सिचुएशन। अब हम बात करते हैं नई सिचुएशन की जो इन्होंने क्रिएट की है। तो उस नई सिचुएशन को मैं डिफाइन करता हूं। जी हाँ, नई सिचुएशन में क्या है, जो MATHEMATICS में है उसके उसमें दो नंबर ज्यादा आ गए हैं और इंग्लिश में तीन नंबर कम बताए इन्होंने। ठीक है, तो इस नई सिचुएशन के अकॉर्डिंग MATHEMATICS में कितने मार्क्स हो गए, पहले उसके एक्स थे नंबर, एक्स मार्क्स थे, अब दो नंबर ज्यादा हो गए तो मार्क्स इन MATHEMATICS कितने हो गए, एक्स प्लस टू हो गए। अब इस नई सिचुएशन के अकॉर्डिंग इंग्लिश में कितने मार्क्स हो गए देखते हैं। अब जो नई सिचुएशन के हिसाब से इंग्लिश में कितने मार्क्स होंगे, 30 माइनस एक्स पुराने नंबर माइनस थ्री, क्योंकि तीन नंबर कम हो गए। इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हो जाएगा 27 माइनस एक्स। तो ये हो गए उसके इंग्लिश में नंबर और MATHEMATICS के नंबर हो गए उसके एक्स प्लस टू नई सिचुएशंस के अकॉर्डिंग। अब क्वेश्चन में यह बोला गया है कि इन दोनों नए मार्क्स को अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं तो जो रिजल्ट आएगा वो आएगा 210। ठीक है, कर देते हैं। एक्स प्लस टू को मल्टीप्लाई कर दिया 27 माइनस एक्स से तो रिजल्ट आया 210। जी हाँ, इसको एक्सपेंड करेंगे तो हमें मिलेगा 27x plus 54 Minus two x minus x square is equal to two hundred and ten. आप इसे सिंप्लीफाई कीजिए, आपको एक Quadratic Equation मिलेगी। Quadratic Equation ये होगी x square minus twenty five x plus one fifty six is equal to zero. जी हाँ, अब इस Quadratic Equation को हम सॉल्व करेंगे फैक्टराइजेशन मेथड से, और फैक्टराइजेशन में हम अप्लाई करेंगे मिडिल टर्म स्प्लिट मेथड। ठीक है, मिडिल टर्म स्प्लिट मेथड में को यूज करने के लिए मुझे क्या चाहिए, मुझे दो नंबर्स ऐसे चाहिए जिनका मल्टीप्लिकेशन हो 156 और उनका एडिशन 25 हो। एडिशन क्यों? क्योंकि यहाँ पे प्लस है। अगर यहाँ पे माइनस होता तो मैं बोलता ऐसे दो नंबर चाहिए जिनका मल्टीप्लिकेशन 156 हो और उनका डिफरेंस 25 हो, बट चूँकि यहाँ पे प्लस साइन है इसलिए मैं बोलूँगा मुझे ऐसे दो नंबर चाहिए जिनका मल्टीप्लिकेशन 156 हो और उनका एडिशन 25 हो। इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इसके लिए मुझे 156 को फैक्टराइज करना पड़ेगा। मैं 156 को फैक्टराइज करता हूं तो मुझे मिलता है 2 multiplied by 2 multiplied by 3 in multiplication with 13। तो ये 2, 2, 3 और 13 इसके फैक्टर्स आते हैं। इन फैक्टर्स की हेल्प से मैं ये फाइंड आउट करने की कोशिश करता हूं ऐसे कौन से वो दो नंबर्स हैं जिनका मल्टीप्लिकेशन तो 156 है पर उनका एडिशन 25 है। जी हाँ, तो मुझे दो नंबर्स मिलते हैं, वो मिलते हैं 12 एंड 13। आप देखिए 12 और 13 इनका मल्टीप्लिकेशन 156 है और इनका सम क्या है, उनका एडिशन क्या है, 25 है। तो इस 12 और 13 को यहाँ पे ऐसे एडजस्ट करेंगे तो ये बन जाएगा x square minus twelve x minus thirteen x plus one fifty six is equal to zero. ठीक है, चलिए अब शुरू करते हैं फैक्टराइजेशन। एक्स स्क्वायर और माइनस ट्वेल्व एक्स में से आप फैक्टर करेंगे तो आपको मिलेगा, कॉमन लेंगे तो आपको मिलेगा एक्स, एक्स माइनस ट्वेल्व। इस एक्स माइनस ट्वेल्व को यहाँ मैं कॉपी कर देता हूँ और फिर मैं ये सोचता हूँ कि यहाँ से क्या कॉमन लिया जाए इन दोनों टर्म्स से कि ब्रैकेट्स के अंदर एक्स माइनस ट्वेल्व रह जाए, तो मुझे जवाब मिलता है माइनस थर्टीन। देखिए मैं चेक कर लेता हूँ, माइनस थर्टीन को मल्टीप्लाई करूंगा एक्स से तो माइनस थर्टीन एक्स आएगा, माइनस थर्टीन को मल्टीप्लाई करूंगा माइनस ट्वेल्व से तो वन फिफ्टी सिक्स आएगा, सामने है जीरो। यहाँ पे देखिए एक्स माइनस ट्वेल्व खुद ही एक कॉमन नंबर बन जाता है, कॉमन फैक्टर आ जाता है, एक्स माइनस ट्वेल्व बाहर आ गया as a common number, inside the brackets रह गया x minus thirteen and it is equal to zero. तो इस तरह से मुझे एक्स की दो वैल्यूज मिली, 12 और 13। ठीक है, अब एक्स की दो वैल्यूज है 12 एंड 13, तो एक्स कौन है, एक्स क्या था एक्चुअली, मार्क्स इन MATHEMATICS। तो पहली कंडीशन, तो पहला आंसर मेरा यह मिला, अगर एक्स की वैल्यू 12 है, अगर MATHEMATICS में मार्क्स 12 है तो इंग्लिश में कितने मार्क्स थे, इंग्लिश में तो मार्क्स थे 30 माइनस एक्स, तो इंग्लिश में मार्क्स हो जाएंगे 30 minus twelve is equal to eighteen. तो इसका मतलब शेफाली को अगर 12 नंबर मैथ में मिलते हैं तो 18 नंबर इंग्लिश में मिलते हैं। ठीक है, लेकिन दूसरी सिचुएशन ये है कि x की वैल्यू 13 हो, इसका मतलब शेफाली को 13 मार्क्स मिले हैं MATHEMATICS में। अगर MATHEMATICS में 13 मार्क्स मिले तो इंग्लिश में कितने मिले होंगे, इंग्लिश में तो वही थर्टी, थर्टी माइनस एक्स होगा, यहाँ पे हो जाएगा 30 माइनस थर्टीन, ये हो जाएगा 17। तो इसका मतलब शेफाली को अगर 13 नंबर मैथ में मिले हैं तो 17 नंबर्स उसको इंग्लिश में मिले हैं। इसका आंसर कैसे लिखा जाएगा मैं आपको लिख के बताता हूँ।
जी हाँ, तो इसके दो आंसर्स हैं कि MATHEMATICS में 12 नंबर, इंग्लिश में 18 नंबर, या फिर MATHEMATICS में 13 नंबर और इंग्लिश में 17 नंबर।